हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम had better के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, had better का प्रयोग एडवाइस देने के लिए किया जाता है। जब हम had better का प्रयोग करते हैं तो किसी न किसी प्रॉब्लम या कोई डेंजर का बोध होता है। जैसे अगर हमने किसी को एडवाइस दी तो अगर जिसको हम एडवाइस दे रहे हैं, अगर वो हमारी एडवाइस को नहीं मानेगा तो उसको कोई ना कोई प्रॉब्लम फेस करनी होगी या उसे किसी न किसी खतरे का सामना करना होगा। ठीक है, जब हम had better का प्रयोग करते हैं तो इससे ये बोध होता है। अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे I had better go now और I will be late. मुझे अब जाना चाहिए नहीं तो मैं लेट हो जाऊंगा। यहाँ पर देखिए had better का प्रयोग किया गया। अब मैं कह रहा हूँ कि मुझे अब जाना चाहिए, अगर मैं नहीं जाऊँगा तो मुझे क्या प्रॉब्लम फेस करनी होगी कि मैं लेट हो जाऊँगा। इस सेंटेंस का मतलब है it would be a good idea for me to go now और I will be late. Next sentence देखिए, you had better take an umbrella it might rain. तुम्हें एक अम्ब्रेला ले जाना चाहिए, बारिश हो सकती है। अब यहाँ पर मैं अपने सामने वाले को एडवाइस दे रहा हूँ कि भाई आपको एक अम्ब्रेला ले जाना चाहिए, एक बारिश होने वाली है, बारिश आ सकती है। अब यहाँ पर भी had better का प्रयोग किया गया है। अब मैं यू को जो एडवाइस दे रहा हूँ, अब यहाँ पर अगर यू मेरी एडवाइस नहीं मानेगा तो उसे भी कोई ना कोई प्रॉब्लम फेस करनी होगी। प्रॉब्लम क्या होगी कि मेरी नज़र में बारिश होने वाली है तो ये जो बारिश की प्रॉब्लम है ये उसको फेस करनी पड़ सकती है, अर्थात अगर वो छाता नहीं ले जाएगा तो बारिश में भीग सकता है। इस सेंटेंस का मतलब होगा it would be a good idea for you to take an umbrella. Next देखिए, we had better stop for petrol soon, the tank is almost empty. हमें जल्दी ही पेट्रोल के लिए रुक जाना चाहिए क्योंकि जो टैंक है वो ऑलमोस्ट एम्प्टी है। तो यहाँ पर भी had better का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर अगर हम नहीं रुकेंगे पेट्रोल के लिए तो हमें क्या प्रॉब्लम फेस करनी होगी, ऑयल की, ठीक है ना, फ्यूल की, क्योंकि जो टैंक है वो एम्प्टी होने वाला है, लगभग एम्प्टी है, तो लगभग जो ऑयल है इसमें वो समाप्त होने वाला है, तो हमें ऑयल नहीं होगा तो हमारी गाड़ी नहीं चल पाएगी, तो ये प्रॉब्लम हमें फेस हो सकती है। तो इस प्रकार से यहाँ पे had better का प्रयोग किया गया है। इस सेंटेंस का मतलब है it would be a good idea for us to stop for petrol soon. तो इस तरह से जब हम had better का प्रयोग करते हैं तो इससे ये सेंस निकलती है, it would be a good idea for के बाद जिसको हम एडवाइस दे रहे हैं वो, जैसे मैंने यहाँ पर यू को एडवाइस दी तो it would be a good idea for you, ठीक है। मैंने अपने आप से कहा तो यहाँ पर है it would be a good idea for me. तो जिसको हम एडवाइस दे रहे हैं उसके लिए हम जो कह रहे हैं वो एक अच्छा आइडिया होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम had better का प्रयोग किसी को एडवाइस देने के लिए करते हैं, और जिसको हम एडवाइस दे रहे हैं अगर वो हमारी एडवाइस को नहीं मानेगा तो उसे कोई ना कोई प्रॉब्लम फेस करनी होगी या किसी डेंजर का सामना करना होगा। जब हम had better का प्रयोग करते हैं तो इससे ये सेंस निकलती है।
उसके बाद हमें पता होना चाहिए कि जो had better है वो एक मॉडल ऑक्सिलरी होती है, ठीक है। अब हम सभी मॉडल्स के साथ जो है वर्ब की बेस फॉर्म यूज करते हैं, तो जाहिर सी बात है क्योंकि had better भी एक मॉडल ऑक्सिलरी है तो हम had better के बाद भी वर्ब की बेस फॉर्म ही यूज करेंगे। Had better is always formed from the auxiliary verb have. अब देखिए जो had better है ये एक ऑक्सिलरी वर्ब have की पास्ट फॉर्म से बना है, ठीक है ना। ये जो हैड है ये हैव की पास्ट फॉर्म है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पे इसको प्रेजेंट बनाने के लिए इस हैड का हैज कर दें और हम हैज़ बेटर लिख दें, ऐसा नहीं होगा, ये गलत होगा। या फिर हम इसका फ्यूचर बनाएं और will have better कर दें तो ये भी गलत होगा। हम सिर्फ had better ही यूज़ करते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। हैज़ बेटर और will have better जैसे कोई शब्द या कोई फ्रेज नहीं होती है। The negative is had better not, मतलब had better का जो नेगेटिव होता है वो होता है had better not, अर्थात जो नोट है वो had better के बाद लगता है। अगर हम had better का नेगेटिव बनाएंगे तो अगर हम ऐसे बनाएंगे हैड not better तो ये भी गलत होगा, ऐसे भी हम नहीं बनाएंगे, हम नोट को had better के बाद रखेंगे, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ I had better not, तो ऐसे मैं इसको नेगेटिव बनाऊंगा, जैसे I had better not, तो नोट लास्ट में, अगर मैं गलती से यहाँ नोट को यहाँ रख दूँ हैड और बेटर के बीच में तो ये गलत होगा, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना है आपको कि had better का जो नेगेटिव होता है वो होता है had better not. चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे although that jacket looks good on you but you had better not buy it as it is very expensive. यहाँ पर देखिए यू है ना, ये मिसिंग है, यहाँ पर यू और होना चाहिए था। तो अब इस सेंटेंस में क्या कह रहे हैं कि although that jacket looks good on you, कि यद्यपि वो जैकेट जो है ये तुम्हारे ऊपर अच्छा लगता है, तुम पर अच्छा लगता है, लेकिन तुम्हें ये नहीं खरीदना चाहिए क्योंकि ये बहुत महंगा है, एक्सपेंसिव है। अब यहाँ पर had better का यूज़ किया गया एडवाइस देने के लिए, ठीक है ना। अब यहाँ पर had better को नेगेटिव में यूज़ किया गया है, तो नेगेटिव देखिए कैसे बनाया गया है, had better के बाद नोट रख के, ठीक है। तो had better का जब भी आप नेगेटिव बनाएं तो had better के बाद नोट रखना है। नेक्स्ट देखिए, you had better not waste your time as your exams are very near. आपको अपना समय नष्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि आपके एग्जाम्स जो है वो नज़दीक आ रहे हैं। तो यहाँ पर had better का प्रयोग एडवाइस देने के लिए किया जा रहा है और यहाँ पर had better को नेगेटिव फॉर्म में लिखा हुआ है, अर्थात नेगेटिव फॉर्म में जब इसको लिखा हुआ देखिए नोट बाद में है, ठीक है। तो जब भी आप had better का नेगेटिव बनाएं तो नोट कहाँ आएगा, had better के बाद। नेक्स्ट देखिए, हैड is normally past. अब इसमें देखिए had better जब हम लिखते हैं तो जो हैड होता है वो पास्ट होता है, हैव की पास्ट फॉर्म होती है, ये हैव की पास्ट फॉर्म होती है हैड, जो कि जिससे कि हम had better ये फ्रेज बनाते हैं, ठीक है। Had better मतलब had better जो बना ये हैव की पास्ट फॉर्म से बना, लेकिन ये जो had better है इसको हम प्रेजेंट या फ्यूचर के लिए यूज करते हैं, ना कि पास्ट के लिए। जैसे एग्जांपल देखिए, I had better go now. अगर हम कहते हैं I had better go now तो भी सही है क्योंकि ये इसका प्रयोग प्रेजेंट के लिए किया जा रहा है। अगर मैं कहता हूँ नो को हटा के कि I had better go tomorrow तो भी ठीक है क्योंकि अब इसका प्रयोग फ्यूचर के लिए किया जा रहा है। तो यहाँ तक तो ठीक है, I had better go now या I had better go tomorrow. लेकिन अगर मैं लिखता हूँ I had better Had better go yesterday, अब ये गलत है, ठीक है ना। अब येस्टरडे जो वर्ड है ये हम जानते हैं कि ये हम पास्ट टेंस में यूज़ करते हैं कि एक पास्ट को इंडिकेट करने वाला वर्ड है, ठीक है ना, पास्ट के बारे में बताने वाला वर्ड है येस्टरडे। तो यहाँ पर हम ये had better इस तरह से यूज़ नहीं कर पाएंगे क्योंकि अब ये पास्ट का बोध करा रहा है, तो इस तरह से इसका प्रयोग गलत होगा, क्योंकि had better का प्रयोग सिर्फ या तो प्रेजेंट के लिए किया जा सकता है या फ्यूचर के लिए किया जा सकता है। उसके बाद है had better is always followed by a verb in the infinitive without to. ये बात मैंने अभी आपको बताई थी कि had better के बाद जो वर्ब हम लिखते हैं मेन वर्ब, तो वो जो है बेस फॉर्म होती है किसी भी वर्ब की, ठीक है ना। जैसे it might rain, बारिश हो सकती है, we had better take an umbrella, हमें छाता ले जाना चाहिए। तो देखिए had better के बाद वर्ब की बेस फॉर्म है। अगर हम यहाँ पे हम टू टेक लिखते हैं तो भी गलत है, ठीक है ना। मतलब had better के बाद जो वर्ब आएगी उससे पहले आपको टू नहीं लगाना है। अब बात करते हैं had better और शुड की, ठीक है ना। Had better और शुड में क्या डिफरेंस है। देखिए had better का प्रयोग एडवाइस देने के लिए किया जाता है, शुड का प्रयोग भी एडवाइस देने के लिए किया जाता है, ठीक है। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है ये देखेंगे। Had better is similar to should. Had better जो है ना जो शुड के समान होता है, had better should के समान होता है, सिमिलर होता है, but not exactly the same, लेकिन एग्जैक्टली सेम नहीं होता है। अब क्या डिफरेंस होता है इनमें, चलिए ये देखते हैं। We use had better only for a specific situation. हम had better का प्रयोग केवल एक स्पेसिफिक सिचुएशन के लिए करते हैं, not for things in general, general चीज़ों के लिए नहीं करते हैं। We can use should in all types of situation to give an opinion और एडवाइस। हम एडवाइस या ओपिनियन देने के लिए शुड का प्रयोग सभी प्रकार के सिचुएशंस में करते हैं। तो हमने क्या देखा यहाँ पे कि हम had better का प्रयोग सिर्फ स्पेसिफिक सिचुएशन में करते हैं और जनरल सिचुएशंस में इसका प्रयोग हम नहीं करते हैं, जबकि शुड का प्रयोग हम ऑल टाइप्स ऑफ सिचुएशन में करते हैं, चाहे वो सिचुएशन स्पेसिफिक सिचुएशन हो, चाहे वो सिचुएशन जनरल सिचुएशन हो, ठीक है। तो हम शुड का प्रयोग तो दोनों तरह से कर सकते हैं, लेकिन had better का प्रयोग सिर्फ स्पेसिफिक सिचुएशंस में किया जाएगा। एग्जाम्पल देखिए, it is late, देरी हो रही है, you had better go, तुम्हें जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे had better का प्रयोग किया गया है। ये एक स्पेसिफिक सिचुएशन है, ठीक है ना। मैं किसी स्पेसिफिक टाइम पर ये बात कहूँगा किसी से कि जो है देरी हो रही है, आपको जाना चाहिए, तो ये कोई पर्टिकुलर टाइम होगा, स्पेसिफिक सिचुएशन होगी, स्पेसिफिक मोमेंट होगा, तभी मैं ये सेंटेंस बोल सकता हूँ। यहाँ पर अब स्पेसिफिक सिचुएशन है तो had better का यूज़ किया गया है, यहाँ पर हम शुड का यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से you should go हम ऐसे भी कह सकते हैं। लेकिन ये देखिए, you are always at home, तुम हमेशा घर पर रहते हो, you should go out more often, आपको जो है ना बाहर जाना चाहिए मोर ऑफन। मोर ऑफन का मतलब फ्रीक्वेंटली बाहर जाना चाहिए। जैसे मैं देखता हूँ अपने फ्रेंड को या किसी को भी जो भाई घर पर ही बैठा रहता है, मैं उसको एडवाइस देता हूँ भाई घर पे मत रहा कर, कभी कभी बाहर भी घूम लिया कर। तो ये कोई स्पेसिफिक सिचुएशन नहीं है, मैं ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ आज के लिए कह रहा हूँ या मैं अभी के लिए कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि भाई आपको जो ना बाहर घूमना चाहिए। इसका मतलब एक जनरल सिचुएशन है और यहाँ पर शुड का ही प्रयोग हो सकता है, यहाँ पर आप had better का प्रयोग नहीं कर पाएंगे।
तो इस तरह से had better का प्रयोग जो है जनरल सिचुएशंस के लिए किया जाता है, स्पेसिफिक सिचुएशंस के लिए किया जाता है, और शुड का प्रयोग जनरल और स्पेसिफिक दोनों सिचुएशंस के लिए किया जा सकता है। Had better का प्रयोग जनरल सिचुएशंस में नहीं होता है। With had better there is always a danger or a problem. जब हम had better का प्रयोग करते हैं तो हमेशा किसी डेंजर या प्रॉब्लम का बोध होता है। मतलब हम जिसको एडवाइस दे रहे हैं अगर वो हमारी एडवाइस नहीं मानेगा तो उसे किसी न किसी प्रॉब्लम या किसी न किसी डेंजर का सामना करना होगा, ठीक है। Should means only it is a good thing to do. Should का मतलब, जब हम शुड का प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब हम ये कह रहे हैं कि भाई तुम्हारे लिए अच्छा होगा, हालांकि उसमें प्रॉब्लम या डेंजर के फेस करने जैसी कोई बात नहीं होती है, ठीक है। मान लीजिए हम किसी को एडवाइस दे रहे हैं अपने सामने वाले को, किसी को भी, और हम ये मान के चल रहे हैं कि अगर भाई सामने वाला मेरी एडवाइस नहीं मानेगा तो उसे कोई ना कोई प्रॉब्लम फेस करनी होगी, कोई ना कोई डेंजर फेस करना होगा, तो हम had better का यूज़ करेंगे। हालांकि हम वहाँ शुड का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन अगर हम शुड का यूज़ उस सिचुएशन में करें, उस एडवाइस के लिए करें जिसको हम एडवाइस दे रहे हैं उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उसे कोई प्रॉब्लम फेस नहीं होगी, तो हम शुड का प्रयोग करेंगे। जैसे देखिए, it is a great film, हम कह रहे हैं कि भाई ये एक अच्छी फिल्म है, ये ग्रेट फिल्म है, you should go and see, आपको जाना चाहिए और इसको देखना चाहिए। मैं अपने फ्रेंड से कह रहा हूँ it is a great film, you should go and see, आपको जाना चाहिए और इसे देखना चाहिए। अब अगर मेरा फ्रेंड इस फिल्म को नहीं भी देखेगा तो उसे कोई प्रॉब्लम फेस तो होने वाली नहीं है, तो यहाँ पे मैंने should use किया है, ठीक है। अब ये देखिए, the film starts at 8:30, film जो है वो 8:30 बजे शुरू होगी। You had better go now, आपको अभी निकलना चाहिए, और you will miss the beginning, नहीं तो आपकी जो बिगिनिंग है वो आप मिस कर देंगे फिल्म की। अब यहाँ पर देखिए had better का यूज़ किया गया है। अब मैं जिसको एडवाइस दे रहा हूँ कि आपको जो है अभी निकल लेना चाहिए, क्योंकि आपको अगर आप नहीं निकलेंगे तो जो फिल्म की बिगिनिंग है वो आप मिस कर देंगे। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो जाएगी अगर मेरा जिसको मैं एडवाइस दे रहा हूँ वो भी नहीं निकलेगा तो, ठीक है ना, क्योंकि had better का प्रयोग तभी किया जाता है जब हम किसी को ऐसी एडवाइस दे रहे हो कि सामने वाला अगर हमारी एडवाइस फॉलो ना करे तो उसे कोई ना कोई प्रॉब्लम फेस करनी होगी। तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम फेस करनी होगी, यहाँ पर ये कहा गया है कि फिल्म जो है वो 8:30 बजे शुरू होने वाली है, और मैं कह रहा हूँ कि मैं अपने फ्रेंड को ही मान लीजिए उसको एडवाइस दे रहा हूँ कि भाई आपको अभी निकल लेना चाहिए, नहीं तो फिल्म का बिगिनिंग जो है आप मिस कर दोगे। तो मेरा फ्रेंड अगर अभी नहीं निकलेगा तो उसे क्या प्रॉब्लम होगी, वो क्या प्रॉब्लम फेस करेगा कि वो फिल्म की जो बिगिनिंग है उसको मिस कर देगा, ठीक है, ये उसको प्रॉब्लम फेस करनी होगी। तो यहाँ पर इसलिए had better का प्रयोग किया गया है। तो जब भी मतलब हम शुड का प्रयोग उस एडवाइस के लिए करते हैं, जो एडवाइस अगर जिसको मैं एडवाइस दे रहा हूँ वो अगर इसको फॉलो ना भी करे तो उसे कोई प्रॉब्लम फेस नहीं होने वाली। लेकिन had better का प्रयोग मैं उस एडवाइस के लिए करता हूँ जो एडवाइस जिसको मैं दे रहा हूँ एडवाइस, अगर वो मेरी एडवाइस को फॉलो नहीं करेगा तो उसे कोई ना कोई प्रॉब्लम फेस करनी होगी।
उसके बाद है had better can also be used to express hope और वार्निंग। Had better का प्रयोग किसी होप या वार्निंग को भी एक्सप्रेस करने के लिए किया जाता है। जैसे you had better shut up, ये वार्निंग है, ठीक है। My team had better win tonight, ये होप है। तो इस तरह से हम had better का प्रयोग वार्निंग या होप को भी एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं। तो कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Happy learning, bye bye.